नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माथियम से बात कर रहे हैं, चरित्र के विशे में क्या कहती है आपकी बोहें? अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्त तक अवशे देखें. आपके सरीर का हर भाग आपके लिए कुछ न कुछ कहता है. हम पहले भी आपको समुद्र सास्त जैसे अद्भूद विद्या के विशे में अपने वीडियो में बता चुके हैं, जिसके अधार पर व्यक्ति के चरित्र और उसके सभाव को आप बड़ी आसनी से जान सकते हैं. हमने आपको यह भी बताये था कि आपकी कार्ण और आपकी आँखें किस तरह आपके भविशे के रैश्यों से परदा उठा कर अने लोगों को आपके बेवफा होने की बात कहते हैं. आज हम आपको आपकी बोहों या आइब्रो से जुड़े कुछ ऐसे ही सिक्रेट बताएंगे जो आपके वर्तमान की राजभरी बाते खोलेंगे जिसके अधार पर आपके भविश्य करने धारन होगा. दोस्तो Сमुद्र सास्केनुसार व्यक्ति की बोहों के बाल जितने ज्यादा घने होंगे उनकी क्रोफ जितनी अच्छी होगी व्यक्ति के भीतर की उर्जा उतनी ही ज्यादा होगी. जबकि eyebrow के कम बालो कार्थ होता है कि आपके भीतर इक्षा शकती और कुछ भी हासिल करने की ललक की बहुत ज़्यादा कमी है अगर आपकी eyebrow मजबूत है तो उससे आपके बारे में क्या पता चलता है अगर आपके आईब्रों के बाल बिल्कुल सैट और मजबूत हैं तो इस कार्थ है कि भविश्य में आपको काफी सम्मान मिलने की आशा है लेकिन ऐसे लोग सभाव से बेदी जिद्धी होते हैं जिसका खाम्याजा उन्हें अत्याधिक मैनत करने की रूप में चुका ना पड़ता है जाल साजी के सिकार होते हैं ऐसे लोग जिस व्यक्ति की बोहों के बीच में काफी गैप होता है साथ ही बोहों की सेप पार्ट है तो इस कार्ट है कि व्यक्ति एक दम मुफट होगा लेकिन ऐसे लोग काफी भाउक भी होते हैं जिसकी वज़े से ये गलत निन्हें लेने के लिए मजबूर हो जाते है ये लोग बहुत जल्दी दूसरों की जालसाजी का सिकार हो जाते है चोटी आईब्रो वे लोग जिनकी आईब्रो चोटी और मजबूत होती है लेकिन कोने तक पहुंचते ही काफी पतली हो जाती है वो लोग काफी क्रोधी सभाव के होते हैं इन लोगों में धैर्य बिल्कुल भी नहीं देखा जा सकता जिसकी वज़े से ये गलत निनने लेने के लिए मजबूर हो जाते हैं काफी मूरी सभाव के ये लोग अपना दिमाग सई जगाय पर नहीं लगा पाते हैं गहन चिंतन जिन लोगों की बहुं में ज़्यादा बाल नहीं होते हैं वे शारिरिक और मानसिक दोनों ही रुपों में काफी कमजोर साबित होते हैं गहन चिंतन से घबराने वाले लोग मैनत करने से भी कतराते हैं एविश्वसनिये जिन लोगों की आइब्रो वी सेप में होती हैं उनके बारे में कहा जाता है कि ये लोग अच्छे और सफल वेवसाइक साबित हो सकते हैं लेकिन अन्य लोग उन पर आसानी से भरोसा नहीं कर पाते हैं अगर आपकी आइब्रो एकदम सीधी या फिर नीचे की और जाती हुई दिखाई देती है तो ऐसे लोगों को आपने जीवन में कुछ भी आसानी से हासिल नहीं होता उन्हें हर लक्षे को पाने के लिए काफी मेनत या स्ट्रगल करना पड़ता है लेकिन अगर आपकी बोहों का अकार दनुस की तरह यानि आर्ख सेप में हैं तो इसका मतलब है कि आप काफी लखी हैं टेडी मेडी आईब्रो इस बात की तरह फिसारा करती हैं कि जानते बुस्ते आप गलत निन्ने लेते हैं आप जानते हैं कि जो काम आप कर रहे हैं उसमें आपका नुकसान है फिर भी आप वो करते हैं जिसकी वज़े से आप अकेले रह जाते हैं या आपकी बिमारिया भढ़ जाती हैं इस्ट देव अगर आपके साथ ऐसे है, तो आपको योग से जूड़े अनुलोम विलोम आशन को करना चाहिए, आपको कभी भी चोरी नहीं करनी चाहिए, और किसी भी हाल में आपको जूट बोलने से बचना चाहिए, आपको प्रती दिन अपने इस्टेदेव की अराध्मा भी करनी आपको हर समय कुछ न कुछ करने की धुन सवार रहती है आप अपने मस्तिस्क को बिलकुल भी आराम नहीं देते इसलिए आपके सामने सबसे बड़ी चुनोती ही खुद को नियंतरित करने और सिमित रखने की होती है आईब्रो की शेप हमने आपको विभिन टाइप्स के आईब्रो और उनकी विसेस्ताओं के विसे में बता दिया अब आप ही यह निर्धारन कीजिए कि आपकी आईब्रो की शेप उन खुबियों से कैसे मिल खाती है अगर विडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार दोस्तो जय हिंद